नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं IBN24 news. दोस्तों, आप तस्वीरों में पुलिस ही पुलिस देख पा रहे हैं। इस समय Karnal की ठंडी सड़क पर आप देख पा रहे हैं और अभी फिलहाल तस्वीरें देख सकते हैं। इस समय लोग काफ़ी ज़्यादा संख्या में इकट्ठे हो चुके हैं यहाँ पर। जैसा कि मामला आपको बताया कि कृष्ण पाल नाम का व्यक्ति जो कि झंझाड़ी गांव का रहने वाला है और बता रहे हैं कि फैक्ट्री में काम करने के दौरान झुलस जाता है और बिजली का काम करने का यहाँ पर लोगों ने बताया कि बिजली का काम कर रहा था। कई दिन के बाद जो है यहाँ पर इलाज करने के बाद जो है उसकी मौत हो जाती है। इस समय शव आप देख सकते हैं, सामने जो एम्बुलेंस आपको दिख रही है उस एम्बुलेंस में उसका शव है, लेकिन पुलिस काफ़ी संख्या में यहाँ पहुँच चुकी है और कहीं ना कहीं परिवार आश्वासन चाहता है, कहीं ना कहीं परिवार की मदद चाहता है, जिसको लेकर यहाँ पर लोग काफ़ी समय से खड़े हुए हैं। और अभी फिलहाल पुलिस भी काफ़ी संख्या में, जैसा कि आपको पहले खबर में दिखाया गया, पुलिस काफ़ी संख्या में यहाँ पर पहुँच चुकी है। आप फिलहाल देख पा रहे हैं बाकायदा जो एस्कॉर्ट्स के यहाँ पर सभी सिक्योरिटी है वो भी यहाँ पर पहुँच चुकी है। और सामने तस्वीरों में जो मालिक है उनकी, जिनकी फैक्ट्री बताई जा रही है, उनका घर है जहाँ पर लोग, यहाँ पर पाल समाज के लोग इकट्ठे हो जाते हैं। और अभी यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे थे कि परिवार से जो है कहीं ना कहीं बातचीत नहीं की गई और मदद की कोई बात यहाँ पर नहीं हुई है। बताया जाता है 3 बच्चियां हैं कृष्ण पाल की और साथ ही साथ जो इस दुनिया में नहीं रहे और एक बेटा है। और यहाँ पर फिलहाल देख सकते हैं वो बेटा भी यहाँ पर तस्वीरों में आपको आता हुआ इस समय ज़रूर नजर आ रहा है, लेकिन साथ में यहाँ तीनों बेटियां भी हैं। लेकिन पुलिस अभी यहाँ काफ़ी संख्या में पहुँच जाती है जब जानकारी मिलती है कि इस तरीके से पाल समाज के लोग इकट्ठे हो गए हैं। अभी फिलहाल पर जो सभी लोग हैं वो यहाँ पर जंजाड़ी गाँव से है और यहाँ पर दादूपुर के अंदर फैक्ट्री बताई जा रही है। और शव वाहन, जैसा कि मैं आपको तस्वीरें पहले दिखा चुका हूँ, ये सामने आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर एम्बुलेंस है जो जिसमें शव उनका लाया गया है। पूरा झुलस गए थे वो व्यक्ति। बता रहे हैं कि जब उनके साथ ये हादसा हुआ, बता रहे हैं बिजली का काम करने के दौरान झटका लगा और फिर आग लग जाती है, उन्हें पूरा शरीर झुलस जाता है। और जिसके बाद यहाँ पत्नी भी पहुंची, उन्होंने किस तरीके से रोते बिलबिलाती कहा कि उनकी पहले 2 दिन अस्पताल में दाखिल करवाया गया, उसके बाद जाकर जो है अस्पताल से उन्हें जो है आगे शिफ्ट कर दिया गया कल्पना चावला में, और फिर उसके बाद कुछ दिन के लिए उन्हें पीजीआई में लेकर जाया गया जहां पर उनकी मौत हो जाती है। अभी फ़िलहाल यहां पर लोगों को समझाने बुझाने का प्रयास पुलिस की ओर से किया जा रहा है। यहां पर प्रदर्शन कर रहे थे और अभी फ़िलहाल यहां पर पुलिस भी जो है पूरी सिक्योरिटी के साथ जो है देख सकते हैं यहां पर पहुंच चुकी है। और बता दें आज ही के दिन बता दें तो नायब सिंह सैनी है वो Karnal में मौजूद है, अन्य जो नेता है वो बीजेपी के मौजूद हैं। और किस तरीके से यहाँ पर एक और जो यहाँ पर मामला इस तरीके से हो गया है जहाँ पर लोग काफ़ी ज़्यादा जो है आक्रोश में नजर आ रहे हैं। फिलहाल देख सकते हैं परिवार के अन्य लोग भी यहाँ पर हैं। आप क्या कुछ कहें, आप भी उनके परिजन ही हैं उनके?
हाँ जी, इनका बालाजी हॉस्पिटल में इलाज होना था, इनको बहुत ही आराम मिल गया था। इनको चंडीगढ़ रेफर कर दिया। क्यों कर दिया उन्होंने? पैसे देने के लिए। बच्चे कहाँ से खाएंगे इसके? ये कोई कमाने वाला भी नहीं है इसका, तो इनको देखना चाहिए ना। तो इंसाफ चाहिए हमें, जो मर्जी हो, जो आज
परिवार की मदद होनी चाहिए, ये बता रहे हैं अभी फिलहाल।
सब कुछ चाहिए।
अब बच्चे क्या करेंगे?
फैक्ट्री का जो मालिक था इसने मदद की है?
कुछ नहीं मदद की जी इसने, बात भी नहीं की इसने किसी ने साथ।
इसने तो जी जो दवाइयाँ थी ना वो भी स्टोर में जमा करवा के पैसे लेके चला गया रात को 3 बजे।
खा दिया इसने।
जो सारी दवाइयाँ वापस मंगा के स्टोर में उसके पैसे लेके और यहाँ पे आन के
और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो महिलाएं हैं काफ़ी ज़्यादा गुस्से में, परिवार जो है काफ़ी ज़्यादा आक्रोश में है, क्योंकि जिस तरीके से पूरा जी
इंसाफ चाहिए, इंसाफ चाहिए, इंसाफ दे दो हमारे भाई ना बरोबर में खड़ा कर दो और मामा अपने यहाँ तक चले जाएंगे। ना हमारे को इंसाफ दिया ना हमारे को पूछा।
परिवार के लिए काफ़ी समस्या है, बच्चे छोटे हैं अभी।
हाँ, परिवार के लिए छोटे बच्चे हैं, 5 बच्चे हैं जी, उनका करने खाने वाला भी नहीं है कोई। माँ भी बीमार रहती है, ऐसा भी नहीं भाई दिहाड़ी करके खा लेगी।
तो पाल समाज से सारे इकट्ठे हुए हो आज।
हाँ जी, इकट्ठे हुए हैं जी, सारी रिश्तेदारी इकट्ठी हुई है जी।
बिल्कुल आप देख पा रहे हैं अभी यहाँ पर पत्नी भी उनकी यहाँ पर तस्वीरों में देख सकते हैं, जो कृष्ण पाल है उनकी पत्नी, और पुलिस फिलहाल यहाँ से उन्हें ज़रूर फिलहाल हटाने का प्रयास ज़रूर कर रही है। उनका ये कहना है कि आप सामने की ओर उन्हें फिलहाल यहाँ पर खड़ा होने के लिए कहा गया है, लेकिन अभी फिलहाल इतना ज़रूर है कि कहीं ना कहीं गरीब परिवार है, काफ़ी ज़्यादा बता रहे हैं कि वर्षों से वो व्यक्ति जो है उस फैक्ट्री में काम कर रहे थे और यहाँ पर फिलहाल
इंसाफ चाहिए, इंसाफ, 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 इंसाफ।
कुंडा ला लिया जी तो ना, कुंडा ला के बाहर काट दिए। हाँ, इसका बेटा फूक जो हमारा बंदा फूक गया, इसका बेटा इसका मालिक फूक जायू
मालिक आए हैं मिलने,
अंदर नहीं जाना है बिल्कुल भी, अंदर अंदर यहाँ बैठो, अंदर में नहीं जाना।
फैक्ट्री में। हाँ, फैक्ट्री में
मालिक आए मिलने अभी या नहीं?
नहीं, अंदर नहीं जाएंगे, यहीं बैठ।
ना मालिक आया ना कुछ आया, अभी तक कोई मिलने नहीं आया, कोई नहीं आया।
आपने उधर से इधर कर दिया, उधर से अंदर बॉर्डर है इसलिए बिल्कुल भी नहीं आया ना।
4 दिन कुछ नहीं आया।
पूछा बंदे ने क्या क्या कंडीशन है, क्या कुछ नहीं आदमी की, बहुत
7 दिन
तो आज क्या चाहते हैं, आश्वासन चाहते हैं, क्या चाहते हैं?
परेशान है।
आश्वासन तो चाहिए नहीं, जिसका 5 बच्चे है, जिसका सभी 18-19 साल से नीचे जी, बस वही है, गरीब आदमी है जी, गुड़ियों का सहारा लग जा। अभी कोई बात नहीं करेगा तो क्या करा, मेन बात तो यह है जनाब, ये सब कुछ इसीलिए तो आए हैं।
तो परिवार की मदद के लिए कोई बातचीत नहीं की अभी तक किया
सर
अभी तक कुछ नहीं बातचीत
तक?
अभी तक तो कोई बातचीत हुई नहीं है, कुछ ऐसा नहीं है, आश्वासन पे आश्वासन है।
करी, अभी बाहर भी निकले आपके सामने, आपके सामने बाहर।
तो आप परिवार की मदद चाहते हैं, मदद होनी चाहिए।
हाँ, परिवार की मदद चाहते हैं सर उनकी।
20 से लिए, 20 से लिए ना मानस मारन का डाला पड़ गया और ठावर नहीं बेच दिया, ठावर नहीं बेच दिया।
सर इतने बड़े आदमी है, हालत है देख लीजिए, तो
हम कच्चा दिल के नहीं है, हम कच्चा दिल के नहीं है, हम सारे उसके बाहर नहीं पड़ेंगे।
ये देखना जी हालात।
बस हम अपना मार का डाला पड़ गया ना।
सर सर
आप देख सकते हैं ये पत्नी है उनकी कृष्ण पाल की। आप
सर किसको शौक है कि अपनी डेड बॉडी को यहाँ पे प्रदर्शन करे लाके?
बालाजी रिश्वत खावा, बालाजी रिश्वत खावा, बालाजी रिश्वत खाना वाला, बालाजी रिश्वत खावा, रिश्वत खावा, रुपये खा रखे निशाप चाहिए, निशाप।
ये देखो कुछ कमी है जब तो कर रहे हैं ना।
तो अभी फिलहाल यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सभी जो लोग हैं यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और अभी फिलहाल यहाँ पर
बच्चे ने पाल दे ले नहीं पैसे ले मारना
कोई टीके लावा, बालाजी वाला जहर का टीके लावा, कोई ना बालाजी में ध्यान लिहाज कराइयो, ए कोई लिहाज ना कराई जिन मारे कन लिहाज कराए।
फिर अपने बच्चे ने उसका लिहाज करवा
एक जहर का टीका लाका चलता कर दिया, टिक्का लवा दिया बढ़िया ना, टिक्का लवा दिया बढ़िया ना, चार का टिक्का लवा दिया रिश्वत में, रिश्वत के लालच में चार का टिक्का लवा दिया, टिक्का लवा दिया रिश्वत के।
बढ़िया ने चार पैसे भर का
प्रशासन भी हमारी कुछ नहीं सुन रहे जी।
जी
ठीक है, तो 5-6 दिन से इसमें हम बालाजी हॉस्पिटल में दाखिल, गल से गारा तारने के लिए बोल रहे थे, अभी साहब दो हॉस्पिटल में दाखिल कर लो, वहाँ पर भी हमारे को कोई ट्रीटमेंट नहीं मिला है, किसी से लेकर कोई सुनाई नहीं हुई है जी हमारी।
जी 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 जी।
ठीक है,
तो अभी तक कोई बाहर अंदर से कोई मैसेज नहीं आया अभी तक?
अभी तक डॉक्टर इलाज के लिए बिल्कुल इन्होंने मालिक ने बिल्कुल मना कर दिया था।
नहीं, तो अभी जो मालिक है उनकी तरफ से कोई मैसेज आया मिलने के लिए, कोई बात?
नहीं नहीं, कुछ भी मैसेज नहीं आया जी हमारे को।
उनसे मिलना चाहते हैं आप लोग, मालिक से मिलना चाहते हैं?
उन हम तो कह रहे हैं जी उनके परिवार के हैं जी, ठीक है, उनसे बातचीत करें मालिक
बेटा मरा, इसका पोता मरा,
इसकी मिट्टी पलीत इतनी हो रही है तो डेड बॉडी होगा, जैसे मेरे की मिट्टी पलीत हो रही।
गरीब आदमी की कोई सुनवाई नहीं, गरीब आदमी की कोई सुनवाई नहीं, गरीब आदमी की कोई सुनवाई नहीं।
कोई सुनवाई नहीं हो रही है, सुनवाई नहीं, कीड़े मकोड़े सब
तो अभी फिलहाल आप देख सकते हैं परिवार के जो परिजन हैं यहाँ पर किस तरीके से काफी ज्यादा गुस्से में और आक्रोश में हैं।
इसका बच्चा इस तरह चल ऐसे करता क्या ये? इसका बच्चा इस तरह चल ऐसे करता क्या ये? जैसे मेरे साथ करी ना है।
हम जब लग संस्कार नहीं करेंगे जब लग हमारे को कोई इंसाफ नहीं मिलेगा।
सरकारी रास्ता में तो उठा दिए, कंडा सटवा दिया ना तो उसके क्या बाप की थी सड़क, पुलिस वाले का घर उन्होंने तो कहा दिया भाई उन्होंने बैठ दिया, उसके क्या बाप के हो रहा साइड में बिठा दिया मैम।
क्या बाप किया
हाँ बाप के सड़क बनी है, बाप के सड़क।
मैंने कहा ना दिखो यहाँ।
देख रहे हैं यहाँ पर जो लोग हैं यहाँ पर गांव के, वो यहाँ पुलिस से बातचीत करते हुए तस्वीरों में नजर आ रहे हैं।
तो हमारे को इंसाफ चाहिए, मोदी सुन दो तो हमारे को इंसाफ चाहिए, हम वोट देंगे मोदी ने इंसाफ चाहिए। आज जोड़ कर कृपया हमारी वोट भी नहीं बनते के से खबर लग रहे आज।
हम कोई प्रशासन को तंग तो नहीं आराम से बैठते।
अभी फिलहाल यहाँ देख रहे हैं कि पुलिस के साथ बातचीत जरूर यहाँ पर होती नजर आ रही है, लेकिन यहाँ पर फिलहाल किस तरीके से आश्वासन परिवार यहाँ पर चाहता है परिवार की मदद की, जो पूरी बात है वो यही है कि परिवार चाहता है मदद, परिवार की मदद होनी चाहिए, जिसके लिए पिछले कई दिनों से लगातार परिवार जो है संपर्क साधने का प्रयास कर रहा था, जैसा कि उन्होंने आरोप लगाया है। और यहाँ कहा है कि मालिक की तरफ से कोई भी यहाँ पर बातचीत जो है नहीं करने का प्रयास किया गया। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं लोग यहाँ पर काफ़ी संख्या में इकट्ठे हो गए हैं और अभी फिलहाल जो फैक्ट्री के मालिक हैं उनके घर के बाहर प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर पुलिस की फिलहाल आप देख सकते हैं सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पहुँच चुकी है। इस समय आप देख सकते हैं घर के ठीक बाहर जो पुलिस की सिक्योरिटी है, जो मालिक है फैक्ट्री के, उनके पहुंच चुकी है। और यहाँ पर फिलहाल लोगों को ज़रूर यहाँ पर खड़ा किया गया है, लेकिन अभी किस तरीके से आश्वासन यहाँ पर मिलता है परिवार को, ये देखने वाली बात होगी। देख सकते हैं लोग भी हैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गुस्से में थे और जैसा कि शव भी जो है वो सामने एम्बुलेंस आपको दिखाई गई और उसमें शव अभी मौजूद है और परिवार अभी काफ़ी ज़्यादा गुस्से में है और मदद की यहाँ पर गुहार लगा रहा है। ये देख सकते हैं।
तो अभी फिलहाल आप देख रहे हैं जो ये देख सकते हैं ये लोग।
ताई का बच्चा पड़ा, ताई का बच्चा पड़ा, ताई का बच्चा, ताई का बच्चा पड़ा। हाँ, जिन अपना लगा जिन जाकर सकता, छोटे छोटे बच्चे मारे।
बात तो सब कुछ है, बात तो कोई नहीं, बात तो सब कुछ है। उन्होंने तो अपना दरवाजा भी चटवा लिया, उससे घटिया बढ़िया कौन होएगा? भीख मांगना बढ़िया हो और भीख मांगना बढ़िया हो, भीख मांगना लग रहे आपके लिए। हाँ, उन्हें दरवाजे का बजाय दरवाजा बंद करके भीतर कमरे के अंदर सोने लग रहा। लाश लाश वगैरह खेल रहा हो, खेल समझ रखा ना तो लाश करो उसकी खपाने का।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं परिवार की हालत मैं आपको दिखाने का प्रयास करूं तो आप देख सकते हैं लोग रोते बिलखते यहाँ पर नजर आ रहे हैं। और यहाँ पर फिलहाल इतना ज़रूर है कि अभी परिवार जो है वो इस समय हालत है, और क्योंकि शव बता दे तो कुछ ही देर पहले यहाँ पहुंचा था और कृष्ण पाल का, जिसके बाद देख सकते हैं ये Karnal की ठंडी सड़क है। अभी फिलहाल पुलिस काफ़ी संख्या में यहाँ पहुंच जाती है और लेकिन बता दें कुछ ही
वोट मांगा बार पता साथ नहीं देंगे, वोट मांगने लग रहे, वोट भी नहीं देंगे क्या करते आज सुनने का तो जान लग रहे।
आप सभी से निवेदन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। और फिलहाल देखते हैं परिवार को किस तरीके से क्या आश्वासन मिलता है, क्योंकि परिवार मदद की बात कर रहा है। 3 गुड़िया हैं, एक बेटा है और परिवार जो है काफ़ी गरीब है। और यहाँ पर फिलहाल उनका यह आरोप है कि अगर परिवार की मदद की बात हो जाती तो शायद उन्हें आज यहाँ पर इकट्ठे ना होना पड़ता, प्रदर्शन ना करना पड़ता। आप सभी से निवेदन वीडियो को शेयर करें। फिर से जुड़ेंगे IBN24 के ऊपर, तब तक।